हलो स्टुडेंट्स, एवियन नॉलिज में एक बार आप सभी का फिर से वैलकम है दोस्तों, आपको गलत फहमी है कि जीवन में कुछ भी सीखना हो, नॉलिज लेनी हो, ज्ञान लेना हो, तो उसके लिए पैसों की आवशकता होती है जी नहीं, सीखना ग्यान या नॉलिज एक्स्टरनल नहीं, बलकि इंटरनल थिंग है दुनिया की कोई भी ताकत आपको कुछ नहीं सिखा सकती, यदि आपका खुद का मन ना हो तो दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल से कुछ न कुछ सीखना चाते हैं तो सिर्फ आपको दो काम करने हैं, एक आप अपने नेट का रिचार्ज कराईए और दूसरा हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो इसी कड़ी में जो पहले मैंने आपको दो टॉपिक पढ़ाए थे उसी का सॉल्यूशन मैं आज आपके लिए लेके आया हूँ दो कॉस्चन्स मैं आपको सॉल्व कराऊंगा वॉल्यूम से रिलेटिड तो चलिए शुरू करते हैं तो स्टुडेंट्स आज हम देखेंगे वॉल्यूम से रिलेटिड क्वेश्चन्स पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि यदि आपको किसी भी फिगर के लिए ये बोला जाए कि आपको इस फिगर के लिए कलर करना है यह आपको इस फिगर को कवर करना है तो आप से वो सरफेस एरिया की बात करना है लेकिन यदि कोई आप से ये बोले क्वेश्चन में आपको ये दिया जाए कि आप उस शेप के अंदर पानी भरिये या आप उसमें से पानी निकालिये या कोई air की बात हो यानि internal बात हो या किसी भी shape को melt करके, पिगला करके या तोड़के दूसरी shape बनाई जा रही हो कितनी shape बनेंगी बड़ी shape को पिगला दिया छोटी कितनी सारी shapes बनेंगी shapes आपको सबको पता है आपके पास cylinder है, आपके पास spare है, cube है, cuboid है बहुत सारी shapes हैं मैंने पिछले वीडियो में जिक्र किया था कि कौन-कौन सी shape आपको अपने घर में कैसी-कैसी दिखाई पड़ती है तो दोस्तों आज हम बात करेंगे volume की और देखेंगे पहला question दो question मैं आपके लिए लेके आया हूँ इससे related जो भी questions आपको मिल जाए आप बड़े आराम से कर लेंगे मैं आपको बिलकुल विश्वास के साथ बोलता हूँ, यदि आपने ये पूरा वीडियो अगर watch कर लिया तो आप जरूर volume से related questions solve कर पाईगे सबसे पहली बात ये जब भी आपसे ये बोला जाए कि किसी भी shape को किसी भी solid shape को पिगला करके या तोड़ करके अलग shape बनाई जा रही है तो आप समझ जाए कि उसके अंदर की बात हो रही है और मैंने आपको बताया था कि जब भी अंदर की बात हो तो समझ जाए ये volume की बात हो रही है सीधा सा formula है जब भी आप से संख्या पूछी जाए जब भी आप से number पूछा जाए कि इस बड़ी shape को पिगला करके छोटी कितनी shapes बनेंगी तो आपको कुछ नहीं करना सिर्फ volume का formula लगाना है और बड़ी shape का volume उपर रखना है छोटी shape का volume नीचे और आप अच्छी तरह से जानते हैं उपर नीचे का मतलब होता है dividation यानि cutting तो चलिए हम आज का question आपको दिखाते हैं पहला question है मेरे पास The length, breadth and height of wall are 5 meter, 30 centimeter and 3 meter How many bricks will be needed to build the wall The dimensions of brick are 20 centimeter, 10 centimeter and 7.5 centimeter आप सभी को पता है कि सबसे पहले maths में ये देखा जाता है कि आपका जो question है वो same units पे depend है या नहीं अगर वो same unit पे depend नहीं है तो सबसे पहला काम आप ये करेंगे कि unit को same कर लीजे देखिए आपको 5 meter और 3 meter यहाँ पे दे रखा है लेकिन इसकी एक जो breadth दे रखी है वो 30 centimeter है तो सबसे पहला काम आपके लिए है कि आप 30 centimeter को या तो change कर लीजे या फिर आप 5 meter और 3 meter को change कर लीजे हम 5 और 3 unit को change करेंगे तो जब हम 5 meter को centimeter में change करेंगे तो आप जानते हैं कि 100 का difference है 5 से 100 को into करेंगे तो आपके पास 500 centimeters आ जाएगा इसी तरह से 3 meter को जब हम change करेंगे 3 into 100 means 300 centimeters तो अभी हमारे question की सारी units सेम हो चुकी है तो चलिए जैसा मैंने आपको बताया था कि जब भी आप से पूछा जाए कि इस चीज को melt करके ये चीज बनानी है तो क्या करेंगे volume का formula लगाएंगे volume बड़ी shape का उपर रखेंगे और छोटी shape का नीचे रखेंगे आपको number मिल जाएगा बिल्कुल easy question है इससे related कितने भी question हो हजारो questions आपके सामने आजाएं आप तुरंट solve कर देंगे बिल्कुल simple है बस शर्त यह ही है कि उनकी units को same कर लीजे तो देखिए the length, breadth and height of wall are 5, 30 and 3 हमने इसको बदल लिया आपके सामने units से है how many bricks आपसे पूछ लिया how many बोली दिया आप समझ गए होंगे कि how many जब बोले आपसे number पूछ रहा है कि कितनी how many, कितनी bricks will be needed जरुरत पड़ेगी bricks की will be needed कितनी bricks की जरुरत पड़ेगी to build the wall एक दिवार बनाने के लिए तो आप समझ गए होंगे कि दिवार जो है wall है वो बड़ा shape है और brick जो है वो छोटा shape है तो बड़ा जो shape है उसका आपको volume उपर रखना है और जो छोटा shape है उसका volume नीचे रखना है simple सा हमारे पास formula आजाएगा number of bricks आप से पूचा है needed देख लीजे आप यहाँ पे how many bricks संख्या पूची है और मैंने आपको बोला है जब भी आप से संख्या पूचे number पूचे कुछ नहीं करना and is equal to आप लगा दीजे and is equal to बड़ी shape का volume उपर रखिए छोटी shape का volume नीचे रखिए तो आप बताएंगे कि बड़ी shape इसमें कौन सी है आपको हराम से पता चल रहा है कि बड़ी जो shape है वो wall है और छोटी shape brick है इत्तफाक से इस question में दोनोई shape cuboid हैं तो मैंने दोनो shapes के आगे CC लिग दिया है जिससे आपको पता चल सके कि ये दोनोई shape cuboid है wall आपकी cuboid है और brick भी आपकी cuboid है लेकिन आप one लगाना ना भूलें क्योंकि one लगाएंगे one brick का जो volume होगा उसको shape के volume से divide करने पर ही आपका number आपके सामने आएगा तो चलिए formula में हम हमारे digits को रखते हैं साथ में units को रखते हैं तो देखिए उपर का जो formula है आपको अच्छी तरह से पता है कि wall cuboid के shape की है और cuboid का formula होता है length into breath into height volume का formula आपको याद भी किया करवाया था पिछले वीडियो में volume का formula length into breath into height को जब हम याँ रखेंगे तो रखने के बाद हम value पुट करेंगे नीचे भी हम length into breath into height रखेंगे volume of brick one brick जब आप length into breath into height को खोलेंगे तो length आपके पास होगी 500 cm जो हमने 5 मीटर से बनाई है breadth आपके पास होगी 30 cm और height आपके पास होगी 300 cm brick की जो value है हमारे पास length 20 cm है हमारे पास साथ की साथ breath 10 cm है और height हमारे पास 7.5 cm है आपका question ये मान लीजे solve होने ही वाला है कुछ नहीं होगा सिर्फ उपर से नीचे cut कीजे आपके पास answer सामने होगा बिल्कुल simple सी theory है सबसे पहले units को cut कीजे semi से semi cut semi से semi cut semi से semi cut इसके बाद जो point के digits होते हैं उनको आप point अटा करके नीचे 1 लगा लीजे इसके बाद जितने digits हैं उतने 0 यानि हमारे पास single 5 ये 0 लगा लीजे तो ये जो 10 हमारे पास आ गया है इस 10 को हम जब 3 stairs बन जाती हैं 10 को हम सबसे उपर ले जाते हैं नीचे नीचे वाली stairs को तो 10 हमारे उपर आ गया नीचे जो चीज है हमारे पास वो पूरी हमारे पास 75 बन चुकी है अब हम जब इनको cut करेंगे तो आपके सामने ही मैं cut करूंगा 0 से 0 cut 10 से पूरा 10 cut और आप देखिए क्या cut हो रहा है आपके सामने और कुछ cut हो रहा हो तो 2 1s are 2 ये 15 से cut हो रहा है 75 आपके सामने 75 को जब हम cut करेंगे तो 75 4 times जाएगा 75 को double करते हैं तो 150 आता है 150 को जब double करते हैं तो 300 आता है तो ये 4 times आपका चला जाएगा सब चीज cut हो चुकी है मेरे ख्याल से नीचे आपके पास कुछ भी नहीं बचा हुआ जब कुछ भी नीचे नहीं बसता तो उपर वाले जो digits हैं उनको into कर लीजे यूनिट भी cut चुकी है आपके पास 15 है 4 है और 50 है 15 को जब हम 4 से into करेंगे तो 60 आएगा और 60 को जब हम 50 से into करेंगे 6 5s are 30 और 2 0s आपके साथ में है तो 3000 आपका अंसर हो जाएगा नमबर कभी भी units में नहीं होते हैं इसलिए units अपने आपके पास question था लेकिन इनी questions को बहुत ज़्यादा गुमा दिया जाता है लेकिन मैंने आपसे clear किया जब भी हमसे संख्या पूची जाए नमबर पूचा जाए कि कितना कि इसको तोड़के ये बनाना है इससे ये बनाना है या इसको पिगला करके ये बनाना है तो हमेशा volume का formula लगेगा बड़ी shape का volume उपर रखिए छोटी shape का volume नीचे रखिए हमारे पास नमबर आ जाएगा इसके बाद हम चलते हैं अगले question में same to same उसी तरीके का question है मैं आपके सामने दो same तरीके questions इसलिए लेकर आया हूँ कि आपको समझ में आ सके तो by melting a metallic solid sphere पिगलाना है melting metallic solid sphere sphere को पिगलाना है with radius 9 cm जिसकी radius sphere की radius sphere आपको बता दिया था पिछली वीडियो में बिल्कुल goal ball जैसे जो होता है उसकी जो radius 9 cm है some cones are recasted कुछ आपको क्या बनाने है cones बनाने है cones यानी joker की टोपी और softy समझ गए होंगे cones आपको बनाना है दुबारा से if the radius and height of cones अगर radius 3 cm हो किसकी cone की और height 6 cm हो cone की respectively then find the number of cones recasted तो आप find करके बताइए number की कितने cones बनेंगे तो आगी नहीं बात मैंने आपको बताया था ना कि जब भी आपसे number पूछे संक्या बूचे की इसको पिगला करके क्या बनेगा उसको ये क्या बनेगा उसको तोड़कर क्या बनेगा क्या होगा ये सब बातें आपको volume की याद दिलाती है तो तुरंत आप volume का formula लगाईए बस ध्यान रखिए कि बड़ी shape का volume उपर लगाना है चोटी shape का volume नीचे बड़ी shape no doubt वही होगी जिसको पिगलाना है जिसको melt करना है तो बड़ी shape यहाँ पे कौन है स्फेर इस स्फेर को पिगला करके कौन्स बनाने है छोटे योटे 1 लगाना ना बूले तब ही आपका number आएगा volume of sphere आपको याद है formula 4 upon 3 pi r cube और volume of cone नीचे है 1 upon 3 pi r square h formula आपने याद किये ही थे नहीं किये तो आप दुबारा याद कर लिजे उसके बिना आपके solutions नहीं हो सकते simple सा solution है number निकालने के लिए उपर रखिए बड़ी figure का volume नीचे रखिए छोटी figure का volume तो volume of sphere हमारे सामने 4 upon 3 pi r cube और cone का जो volume है हमारे सामने 1 upon 3 pi r square h कुछ भी नहीं करना only जो आपके पास formula है उसमें अपनी value पूट कीजिए 4 upon 3 की जगे 4 upon 3 pi की जगे 22 upon 7 r cube आप देखेंगे मैंने आपको बताया था आप एक step चाहें तो ज़्यादा लिख सकते हैं मैंने direct किया है यहाँ पर r cube की जगे मैंने लिखा है 9 आपको r यहाँ दे रखी है sphere की radius दे रखी है 9 semi को मैंने 3 times खोल दिया है इसके साथ साथ नीचे जब हम आएंगे तो volume of cone आपने लिखा हुआ है 1 upon 3 pi r square h 1 upon 3 की जगे 1 upon 3 pi की जगे 22 upon 7 r को भी हमने 2 times 3 semi into 3 semi करके यहाँ खोल दिया है और h जो हमारे formula में है h means height जो हमारे cone की height है वो हमें दे रखी है 6 cm हमने ऐसे कैसे लिखती है अब हमारे पास number के साथ साथ सारे की सारी value पूठ हो चुकी है number आ जाएंगे अब निकल के unit से unit cut कर दीजे semi से semi सभी cut हो जाएंगे semi से semi अब आप देखेंगे 3 1s are 3 3 3s are 9 3 1s are 3 3 1s are 3 वो 9 cut हो गया इसके साथ साथ आप देखेंगे जब आपके पास 4 stairs हो तो आप देखेंगे तो यह वाला जो 4th stair है 6 b आप काट सकते हैं 3 2s are 6 3 3s are 9 2 1s are 2 2 2s are 4 अब आपके सामने बचा है 2 into 9 into 3 तो 9 3s are 27 और 27 को जब 2 से into करेंगे तो आपके पास अंसर आएगा 54 तो students 54 आपके पास अंसर है यहाँ पर number आपके सामने आ चुका है जितने भी मैल टोकर के कोन बने है वो बने है 54 तो यह थे हमारे volume से related वो questions जिन में आपसे number पूछा जाता है जिन में आपसे संख्या पूछी जाती है कि इस चीज को पिगला करके यह figure बनानी है इसको तोड़ करके यह figure बनानी है मैं उमीद करता हूँ students कि आप सबको इस तरह के questions समझ में आये होंगे अगर फिर भी आपको इस तरह के questions समझ में ना आये हों तो एक बार आप वीडियो को replay करके जरूर देखें मैं आपके लिए इसी तरह के solutions लाता रहूंगा आप comment box में किसी भी तरह की शिकायत या किसी भी तरह की problem आपके पास हो किसी भी subject से related तो comment box में जरूर लिखें मैं मिलता हूँ और एक अच्छे वीडियो के साथ तब तक के लिए जाहिद